बिग बॉस टीवी के उन रियलिटी शोज में से एक है जो दर्शकों के बीच काफ़ी पॉपुलर है। इस शो से तमाम तरह की कंट्रोवर्सी जुड़ी होने के बावजूद फैंस इस शो को काफ़ी पसंद करते हैं। बिग बॉस 15 अपने कंटेस्टेंट को लेकर और घर में होते ड्रामों और यहाँ बनने वाले रिलेशंस को लेकर हमेशा से ही चर्चा में बना रहता है। हाल ही में karan kundrra और तेजस्वी प्रकाश के बीच बढ़ती नज़दीकियां सबसे चर्चित विषयों में से एक बना हुआ है। बिग बॉस के प्लेटफॉर्मों पर परफॉर्म करती जोड़ियां सबके दिलों को जीतती हैं। हाल ही में karan kundrra और तेजस्वी की जोड़ी को फैंस काफ़ी पसंद कर रहे हैं। करण ने अपना लव कॉन्फेस भी किया है और अपनी पॉजिटिव फीलिंग के बारे में बात की, लेकिन किसी को उनकी ये बॉन्डिंग पसंद आई तो किसी ने इसे फेक बताया। हाल ही के दिनों में करण की को स्टार योगिता बिहानी के साथ डेटिंग की अफवाहें इंटरनेट पर छा गई हैं। इन अफवाहों के वायरल होने के बाद करण को काफ़ी ट्रोल किया जा रहा है। उन पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि वह शो में तेजस्वी के साथ फेक लव एंगल दिखा रहे हैं। अब इसी बीच एक्टर के दोस्त ने करण और योगिता के रिलेशनशिप की खबरों पर अपना रिएक्शन दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन अफवाहों पर करण के एक दोस्त ने कहा कि ये अफवाहें गलत हैं। करण और योगिता बस दोस्त हैं, उन दोनों का नाम ऐसे लाना गलत है और ये अफवाहें करण के परिवार को परेशान कर रही हैं। करण के दोस्त ने जो ट्वीट में लिखा है, बस हवा साफ करने के लिए करण अपने रिलेशनशिप में बहुत वोकल हैं, दोनों अच्छे फ्रेंड हैं, बस यह टेक्निकल अचानक नहीं है, किसी का भी नाम यूं बीच में लाना, प्लीज बी काइंड। एक अलग ट्वीट में ये लिखा गया कि प्लीज ये ट्रेंड बना रहने दें, अभी बिग बॉस में बहुत से काम हैं और टास्क आने वाले हैं, आप लोग ट्रेंड पर ध्यान दें, अफवाहों पर नहीं। उन्होंने आगे ट्वीट में लिखा कि मुझे माफ़ करना, मुझे ये घोषणा करनी पड़ी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि उनके माता-पिता और परिवार देख रहे हैं, इसलिए कृपया उनका सम्मान करें। वे ज़्यादा सोशल नहीं हैं और यह बातें उनको परेशान करने वाली हैं। परिवार सिर्फ प्यार फैलाने में विश्वास रखता है। इसी के साथ अभी के लिए इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और जुड़े रहें हमारे चैनल next9life के साथ।